अस्सलाम वालेकुम। आज हमने जिस शख्सियत को अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है वो उन शख्सियात में से हैं जिनको अल्लाह ताला चुनता है। आपके सामने एक ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी अल्लाह ताला ला कर देता है जो कि आपकी मर्ज़ी होती है कि आप उसको कबूल करें या आप मुंह फेर लें। हमारे साथ Nadia Jamil मौजूद हैं जिन्होंने कभी अपने ऊपर जो जो ज़िम्मेदारियां अल्लाह ताला ने उनको दी, चाहे वो उनके अपने बच्चे हों, चाहे वो फॉस्टर उनके children हो दो, या एक ऐसी स्पेशल चाइल्ड जो कि पैदाइशी नाबीना हो, उसको उन्होंने संभाला, उसकी परवरिश की, उसकी तरबियत की। ये सारे बच्चों को एक यंग सी बच्ची ही लेकर आगे बढ़ रही है। वो किस तरह से उनकी parenting करती हैं, क्या क्या उन्होंने challenges फेस किए, क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटियाँ जो उनको अल्लाह ताला ने दी वो उन्होंने कबूल की और कितनी बेहतर और अहसन तरीके से आगे लेके चली। आइए हम मिलते हैं Nadia Jamil से। नादिया, मुझे ये बताओ कि how important is parenting to you? तरबियत क्यों इतनी ज़रूरी है और कितनी इम्पोर्टेंट है आपके लिए स्पेशली?
Masarrat, I think जब तरबियत की बात आती है ना, parenting की बात आती है, तो I have to go back to four year old Nado. और it's no, I've spoken about this before as well on national TV. Uh, first time मैंने पहली बार इस वाक़े का इजहार किया जब कसूर में तशद्दुद के वाक़े सामने आए थे। Um, मैं चार साल की थी और चार से नौ साल के दरमियान मेरे पे जिनसी तशद्दुद हुआ और बाद में दोबारा फिर सत्रह से उन्नीस साल में हुआ। मेरे ख़्याल में जिस तरह से वो हैंडल किया गया उस वजह से अक्सर जो लोग बचपन में अब्यूज़ होते हैं या किसी भी जिनसी जिनसी तशद्दुद या नफ्सियाती तशद्दुद का शिकार रहते हैं, वो उस एज ग्रुप में ना लॉक हो जाते हैं मेंटली और इमोशनली। तो जिस्मानी तौर पे I became a woman, I became 28, 29, 30, but mentally I was stuck in that childhood era, the era where I was being raped or abused. And it took a long time after my cancer where I learned कि ज़िंदगी में दो बहुत बड़े सफ़र हैं। पहला सफ़र वो विक्टिम, क्योंकि मैं चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ विक्टिम रह चुकी थी और कैंसर विक्टिम भी रह चुकी हुई थी। तो पहला सफ़र है विक्टिम से सर्वाइवर तक, और आप एक सर्वाइवर बन जाते हैं। लेकिन सर्वाइवर का तमगा मेरे लिए काफ़ी नहीं था, क्योंकि सर्वाइवर का मतलब है कि बस मैं पानी के ऊपर, हाँ, बस जी रही हूँ, पानी के ऊपर बस हूँ, डूब नहीं रही, लेकिन जी नहीं रही, as in the proper living नहीं कर रही, I am just surviving. तो वो सर्वाइवर की बात ना, लोग मुझे कहते थे सर्वाइवर लहा लखवाल, I don't want to be called a survivor and I never want to be called a victim, so then what am I? वो एक दूसरा सफ़र शुरू हुआ, सर्वाइवर से थ्राइवर का। और एक बार आप थ्राइवर बन जाए ना, तो फिर आप कभी दोबारा विक्टिम नहीं बनेंगे। बेशक आप, you might be sad, you might be depressed, things might make you angry, but they are states of mind and you can get yourself out of them, because in order to make that journey from survivor to thriver, you learn how to parent yourself.
Self parenting.
Self parenting. और वो जो मेरे ख्याल में तरबियत जो मैंने अपने आप को देना सीखी, उससे मैंने बहुत चीज़ें सीखी। मैंने एन एल पी किया, फिर मैंने अपना मास्टर, मास्टर, मास्टर प्रैक्टिशनर किया एन एल पी में। मैंने बहुत चीज़ें सीखी। मैंने सबसे पहले तो ये चीज़ सीखी कि, अम, बहैसियत एक माँ, right, and I always wanted to be a mother. जब से मैं इतनी सी थी मैं माँ बनना चाहती थी, और मैं बहुत खेलती थी, कूदती थी, बहुत एक इंटरैक्टिव माँ थी अपने बेटों के साथ जब मेरे बेटे पैदा हुए। और इतनी जवान माँ नहीं थी, I was thirty when Rake was born and thirty four जब मीर पैदा हुआ। और, um, यू नो, बर्थडे पार्टीज, कुश्तियाँ करना, बहुत, I was a very fun loving mother. लेकिन चूंकि मैंने सेल्फ parenting का वो सर्वाइवर से थ्राइवर का सफ़र नहीं तय किया हुआ था, बल्कि मैं उस वक्त विक्टिम भी थी काफ़ी हद तक मेंटली, मैं इमोशनली थोड़ी इमेच्योर थी, थोड़ी नहीं काफ़ी इमेच्योर थी। और मैंने बहुत सारे ऐसे, अम, फैसले किए as a mother that I would not take today, that that I think were a mistake. So अब मेरी एक ढाई साल की बेटी है, जब वो नाराज़ होती है, गुस्सा, उसको गुस्सा आता है, तो वो अपना पाँव पटकती है या कोई चीज़ कहेगी नहीं, या रोने लग जाएगी। These are the reactions of a toddler. ये एक छोटे से बच्चे के रिएक्शंस हैं। जब एक माँ जो कि एक एडल्ट है, वो बच्चे वाला या एक बाप, वो एक रिएक्शनरी तरीके से अपने बच्चों को पाल रहा है और तरबियत रिएक्शनरी तरीके से दे रहा है, यानी कि मार के, पीट के, चीख के, खफा होके, एहतराम दिए बगैर, नहीं नहीं करना, दस बार कह दिया है नहीं करना, या थप्पड़ मार देना, ठीक है।
कैसे?
वो सारी चीज़ें जो आप चाहते हैं आपके बच्चे ना सीखें, चीखें मारना, आ, हाथ, तो पहली चीज़ वो आप अपने बच्चों को वो चीज़ फ़ौरन ही सिखा रहे हैं।
आप खुद चीख रहे हैं।
दूसरी चीज़, साइकोलॉजी में एक चीज़ हमें सिखाई जाती है कि जो सबकॉन्शियस माइंड है ना आपका, आपका जो लाशऊर माइंड है, that does not understand a negative. अगर मैं अभी आपको कहूँ कि कुछ भी करें, लेकिन don't think of a pink elephant, don't think of a pink elephant, तो आपके दिमाग में किस चीज़ का इमेज आता है?
पिंक एलिफेंट का।
Because the subconscious mind does not understand a negative. So instead of saying don't do this, don't speak loudly, don't lie, speak about what you do want them to do. Tell the truth, speak softly. जो, जो काम आप करवाना चाहते हैं आप वो कहें, लेकिन पहले आप अपने आप से ये लैंग्वेज बोलना सीखें।
सीखें।
वो सेल्फ parenting होती है। Nadia, I don't want to be depressed, I don't want to gain weight, I don't want to be angry. My brain is just hearing depressed, gain weight, angry, depressed, gain weight, angry on a loop. So then my language to myself has to change. Nadia, be healthy, have a healthy body. Nadia, be positive. Nadia, be happy, or learn how to be happy. I'm committed to being happy. I'm commi-, I am com- मैं ये फैसला अपने बारे में खुद करती हूँ कि मैं ये बनना चाहती हूँ और मैं ये बनूंगी। तो मैं उस, देखें जब आप साइकिल चला रहे हैं ना पहाड़, पहाड़ी पे और नीचे खाई है, तो आपने रुख अपनी मंजिल पे रखना है। वो पॉजिटिव गोल्स हैं, इंटेंट जहाँ है आपका, नीयत जहाँ आपकी है। अगर आप खाई की तरफ अपनी नज़र रखेंगे जहाँ पे हमारी सारी ट्रेजेडीज़ हैं, तो आप खाई में गिरेंगे। और ये नहीं है, ये तय है ज़िंदगी में कि आप खाई में ज़रूर गिरेंगे और आप सीखेंगे उस खाई से निकलना, और जब आप निकलेंगे आप पहले से ज़्यादा मजबूत और you know strong walker, fighter, warrior, वो जो भी है। I don't even want to use these words क्योंकि ज़िंदगी एक जंग नहीं है, ज़िंदगी एक एक्सपीरियंस है और वो ऐसे ही एक्सपीरियंस है जैसे आप चाहते हैं वो हो। तो सेल्फ parenting ने मेरा ये न-, यूँ मेरा नज़रिया अपनी, अपनी तरफ तब्दील किया और फिर मेरी औलाद की तरफ और जो जिन बच्चों के साथ मैं काम करती हूँ उनकी तरफ ऑटोमेटिकली मेरा नज़रिया, नज़रिया तब्दील हुआ और नज़रिया तब्दील होने से आपके एक्शंस तब्दील होते हैं।
बिल्कुल ठीक। तो जब आप ये सब कुछ आपके साथ सही नहीं हो रहा था, ठीक है, उस वक़्त आपके अपने घर वाले, आपके अपने पेरेंट्स जो थे, उनका क्या एटीट्यूड था और या उनको क्या करना चाहिए था?
हम्म। देखिए, हुआ यूँ कि मैं, मेरा बचपना बहुत प्यार मोहब्बत, मैं बहुत बिगड़ी हुई थी, बहुत प्यार बहुत मोहब्बत अम्मी से, अब्बू से, नाना नानी, दादा दादी। लेकिन दो चीज़ें, एक तो शायद अम, उस घर मैं, हालांकि मैं लंदन में पैदा हुई, वहाँ बड़ी हो रही थी, तो मेरे नाना अब्बू के ड्राइवर थे, उन पे एतबार किया गया और उन्होंने फिर तशद्दुद किया। तो मेरे ख़्याल में मैं जिन बच्चों के साथ काम करती हूँ उनके सगे बाप ने, भाइयों ने, कज़न्स ने उन पे जिनसी तशद्दुद किया हुआ है, लड़के और लड़कियाँ। तो पहले तो मेरा ये होगा कि एतबार, आपकी औलाद ऐसी चीज़ नहीं है जिस जिससे आप ये गैम्बल करें कि इस शख्स पे एतबार किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता।
आपकी नज़र होनी चाहिए,
आपकी नज़र होनी चाहिए और आपको देखना चाहिए कि आपकी औलाद सहमी हुई है, किसी उनका बिहेवियर तब्दील हुआ हुआ है किसी तरह से। अगर कोई भी चीज़ आपको एबनॉर्मल लगे, you have to crack down. हमने अपने आप में इतने सेंसर्स डाले हुए हैं कि हम खुद नहीं बोलते कि ये बात गलत है, और अपने you know हमने अपने बच्चों को इस चीज़ इस चीज़ से प्रोटेक्ट भी करना है, तो उसको प्रोटेक्ट, अपनी औलाद को प्रोटेक्ट करना, उस पर नज़र रखना, ये बहुत अहम चीज़ है। मेरे ख़्याल में यहाँ एक गलती हुई कि ये चीज़ें नज़रअंदाज हुई, और जब मैंने बताने की कोशिश की वो उसको इतनी संजीदगी से नहीं लिया गया, you know. तो I think वो, और दूसरी तीसरी चीज़ ये कि मेरे ख़्याल में अम्मी, जिस मैं भी ऐसे ही थी जब मेरे बच्चे पैदा हुए थे, प्यार भी बहुत करना, झप्पी भी बहुत मारना, खफ़ा भी होना, नाराज़ भी होना। मैंने, मेरा बेटा ग्यारह साल की उम्र का था जब मैंने खुद सेल्फ parenting का एक सफ़र शुरू किया। तो ये जो हम रिएक्ट करते हैं बच्चों की तरह, नाराज़ होना, खफ़ा होना, एक एडल्ट जो है, एक मैच्योर रिस्पॉन्स जो है, वो ठहराव का रिस्पॉन्स है, तहम्मुल का रिस्पॉन्स है। वो रिस्पॉन्स है सोच समझ के रिस्पॉन्ड करना कि मेरे इस रिस्पॉन्स से आप क्या चाह रहे हैं कि आपकी औलाद क्या सीखे, रिएक्शन नहीं है। हम तो, मैं देखती हूँ कि माँ बाप जो खिच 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 लड़ रहे होते हैं आपस में, वो भी दो बच्चों की तरह लड़ रहे होते हैं, खिच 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 खिच। It's like two children fighting. So that self parenting is very important for your relationship with your partner as well, कि आपकी रिलेशनशिप में भी अच्छी। मेरी अम्मी से इतनी लड़ाइयाँ होती थी क्योंकि हम दो बच्चियाँ थीं, फिर one of us had to grow up.
गिवन, हाँ,
Give in की भी बात नहीं है, one of us has to grow up and understand I want this relationship to work, what am I trying to get, what response am I trying to get from my parent. अब मैं पचास साल की हो गई हूँ, तो अब मेरे में इतना तो अकल मेरे में होनी चाहिए कि अगर मैंने एक बात समझवानी है किसी से, what is the best way to go around that. तो सेल्फ parenting की जो टेक्निक्स हैं आपको ये तमाम चीज़ें सिखाती हैं कि आप अपने रिश्ते बेहतर कैसे कर सकते हैं सबके साथ।
इज़्ज़त उनकी, एहतराम।
और सबसे पहले अपने आप के साथ, क्योंकि ये तो ख़ास तौर पे ख़वातीन को तो ये बात सिखाई नहीं जाती कि पहले आपने अपनी इज़्ज़त करनी है, पहले आपने अपना एहतराम कर, अपने आप को एहतराम देना है, फिर किसी और को। क्योंकि इसी तरह चूँकि बहुत सारी ख़वातीन, उनको हमें ये सिखाया जाता है कि मोहब्बत की जो असली शक्ल है वो कुर्बानी है, इसमें आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को भी कुर्बान कर दें, but that's not correct, that's not true and that I I disagree with that. Yes, मेरे ख्याल में ऑटोमेटिकली मोहब्बत में बहुत सारी कुर्बानियाँ आती हैं, कॉम्प्रोमाइज़ आते हैं, लेकिन सबसे पहले आपने अपने आप के साथ वो मोहब्बत करनी है और फिर आप देखिए कैसे आपकी ज़िंदगी में आपके रिश्ते तब्दील होते हैं और आप खुद देखते हैं कि यहाँ पे मैंने, हमें हदें भी नहीं बनाना बनाना सिखाया जाता। ये मेरी हद है, इस हद से आगे आपने पार नहीं होना, आप इस लहजे में मेरे साथ नहीं बात कर सकते, इस यू नो, तो even with, and I think the biggest thing in parenting to understand is respect yourself, respect your children. हमें I don't know क्यों हम ये समझते हैं कि हमारी हमारे बच्चे हमारी चीज़ हैं, ये मेरी मिल्कियत है, तो मैं जब मर्जी उठा के थप्पड़ मारूं, मैं कहूँगी तुम ये चीज़ पढ़ोगे, मैं कहूँगी तुम ये चीज़ सोचोगे। नहीं, आपके बच्चे आपकी मिल्कियत नहीं है, ये आपकी चीज़ ही नहीं है, ये उसकी चीज़ है,
बेशक।
ये उसकी चीज़ है, आपका कोई हक ही नहीं है कि आप इसको अपनी मिल्कियत समझें और आप अपना ठप्पा इस पर लगा दें कि ये मेरा है। तो I think it's very important to respect children as you know one of Allah's beings that do not belong to you but that you are responsible for.
तो you know when you have like माशाल्लाह से you have four five children, ठीक है, हर बच्चा अलग होता है, अलग उसकी इंडिविजुअल पर्सनालिटी होती है। How do you you know manage that? And then sorry, आप और भी बहुत सारे काम करती जिसमें से बच्चे ही इन्वॉल्व हैं, तो क्या करती हो भाई तुम?
हम्म
कोई जिन हो मुझे लगता है।
पता है मुसतफ़ा, आई थिंक मैं सत्रह साल की थी जब मैंने बच्चों के साथ काम करना शुरू किया, और मैंने इसलिए काम करना शुरू किया क्योंकि मेरे दिल को सुकून मिलता था। It was very selfish and that was because I was so damaged myself and so hurt and so angry, इतनी मैं खोई हुई थी। और वो सत्रह से उन्नीस साल की उम्र के दरमियान I was being very badly abused by some a man in my college and I didn't know how to handle it. मुझे पता ही नहीं था मैं किस तरह हैंडल करूँ सिचुएशन को, कहाँ जाऊँ, किससे बात करूँ। तो इन बच्चों के साथ मुझे हिफाजत मिलती थी, मैं महफूज थी। मैं एडल्ट्स के साथ अपने आप को महफूज नहीं समझती थी। तो मैंने इन बच्चों का इस्तेमाल किया पूरी उम्र। मुझे याद है जब मुझे juggun kazim मिली, she was going through a difficult time in her life emotionally. मैं उसको उठा के ले गई अपने यतीम खाने, मैंने कहा आओ मेरे साथ ज़रा। वो दिन आज का दिन वो उन बच्चों के साथ काम करती है, क्योंकि ये बच्चे आपको तब्दील कर देते हैं। हम बहुत, ये एक सॉलेस हैं, रिलीफ हैं, सुकून है। मैंने बहुत साल इन बच्चों का बजा इस्तेमाल किया अपने सुकून के लिए। बहुत एक सेल्फिश और, अम, अ, सेल्फ इंटरेस्टेड रीज़न था मेरा इन बच्चों के साथ काम करने का। बाद में जब मैंने खुद सेल्फ parenting सीखी, फिर जब मैं आई इन बच्चों की तरफ, वो वजह बहुत मुख्तलिफ थी। ये रास्ता, ये, ये मेरा, ये बच्चे मेरा सिरातुल मुस्तकीम है, ये मेरा रास्ता है, ये वो रास्ता है जो अल्लाह ताला ने मेरे लिए मुझे दिखाया है। अब अगर मैं इससे इधर उधर होती हूँ ना, तो या तो मैं बीमार हो जाती हूँ, या मैं डिप्रेशन में होती हूँ, या कोई ना कोई मसला मुझ-, मुझे रहता है। यही मेरी मोहब्बत है, यही मेरा इश्क है, यही मेरी, मेरा रास्ता है। That's it. तो ज-, जिस तरह के आपका अपना रास्ता है, हर एक का अपना रास्ता है, हर एक का एक, एक तो सिरातुल मुस्तकीम वो है जो पूरी उम्मा के लिए है, और एक है जो हम सब के लिए अल्लाह ताला ने हमारी अपनी फितरत के लिए लिखी हुई है। They are my, they are my path. And, um,
manage.
देख, दो तो जो हैं, देखें, माय फॉस्टर सन्स अल्हम्दुलिल्लाह, uh, one of them was at the bureau, and bureau because उन-, उसकी जो, uh, बायोलॉजिकल वालदा हैं वो ज़िंदा हैं और वो उसको भिखारी बनाने की कोशिश करती हैं बार बार, तो इसलिए वो ब्यूरो में state of, uh, ward of the state है। तो उस, उसके साथ मेरा रिश्ता बस ज़्यादा है, going and visiting, staying, then he comes weekends. जो बड़ा वाला है वो तो एक बहुत ही इंडिपेंडेंट, मेरा बड़ा फॉस्टर सन है, बहुत इंडिपेंडेंट है, वो इंजीनियर बन रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, और, अम, इन, इंतहाई इंडिपेंडेंट बच्चा है माशाल्लाह। मेरा जो सबसे बड़ा बायोलॉजिकल सन है वो 21 साल का हो गया है अब, he is on his own path. So my, even my 17 year old, वो इत-, मेरा सब-, 17 साल का जो बच्चा, जब मैं, जब वो 14 साल का था मुझे कैंसर हो गया, मिर्गी कैंसर, तो उसने मेरा इतना ख्याल रखा, मैं अकेली थी उसके साथ क्योंकि कोविड था तो कोई आ नहीं सका मेरे पास, मैं कैम्ब्रिज में मुझे कैंसर हुआ था, तो वो इतना, इतनी जल्दी बड़ा हो गया मेरा ख्याल रखते रखते, इतना इंडिपेंडेंट हो गया, उसने मेरी जान बचाई इतनी बार कि ये चार जो लड़के हैं ना मेरे, ये अपने आप को ही They they are quite अल्हम्दुलिल्लाह इंडिपेंडेंट। चौथा जो है ना मेरा सबसे छोटा वाला जो ब्यूरो में, उसको मेरी ज़्यादा ज़रूरत रहती है and he is very close to me. मेरी अम्मी से बहुत कुर्बत है उसकी। और जो सबसे ज़्यादा फोकस है वो अब छोटी पे है, क्योंकि वो ढाई तीन साल की है।
वो भी एक चैलेंज था भाई जो तुमने कबूल किया।
वो एक ब्लेसिंग है जो मैंने कबूल की, एक ब्लेसिंग है वो, इतनी बड़ी नेमत के व्हाट अ ब्लेसिंग। नूर को जब मैं कहानी बताती हूँ ना तो वो कहती है मुझे नूर की कहानी सुनाओ, तो मैं हमेशा कहती हूँ कि नूर के भाई जो थे वो वो मुझे बीबी माँ बुलाते हैं, सारे बच्चे मुझे बीबी माँ बुलाते हैं, तो कहते हैं वो बीबी माँ के कोख से पैदा हुए थे, टमी से, और नूर जो है वो बीबी माँ के दिल से पैदा हुई थी, बिकॉज़ वाकई में। और नूर मेरी है, मेरी थी कि मैं मतलब मेरे वहमो गुमान में हो ही नहीं सकता कि किसी और की कभी हो थी या हो सकती है। लेकिन नूर अपने भाइयों की तरह सबसे पहले अपनी है। तो ये मेरे लिए बहुत अहम है कि यू नो ही बड़े होते हुए उसको ये एहसास होए कि आप किसी को नहीं बिलोंग करती सिवाय अपने आप। You belong to Noor, like Rake belongs to Rake, Mir Wali belongs to Mir Wali, Azad belongs to Azad, Sabir belongs to Sabir. And
तो जब आ, आप जब ये बात करती हैं नूर के हवाले से, I mean one can see कि क्या पैशन और दिल आपका जो है ना वो उधर अटका हुआ है।
hmm
आपके हस्बैंड अली जो थे वो भी इसी तरह?
ओफ, अली हमेशा मुझे कहते थे कि मैं अडॉप्ट नहीं कर सकता क्योंकि मैं अडॉप्टेड औलाद को उतना प्यार नहीं दे पाऊँगा जितना मैंने बायोलॉजिकल औलाद को, मैं वो जस्टिस ही नहीं कर दूँ कर सकता, इंसाफ ही नहीं दे पाऊँगा। और मैं मजाक हमेशा उनका उड़ाती हूँ कि बिल्कुल वही बात हुई, क्योंकि नूर से अली एक करोड़ बार ज़्यादा प्यार दिखाते हैं, करते तो होंगे तीनों को बराबर, लेकिन नूर से वो जितना प्यार करते हैं और जितना प्यार नूर को दिखाते हैं उतना प्यार उन्होंने शायद किसी को भी नहीं दिखाया ज़िंदगी में। तो वो तो बावले हैं, लट्टू हैं टोटली। वो तो नूर जिस तरह वो होती है ना, बाप बेटी का बीच में एक रिश्ता होता है। और मुझे मैं मेरे अपने अब्बू मई में उनका इंतकाल हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम, I had him fifty beautiful years. तो मैं अक्सर मेरे आंखों में आंसू आ जाते हैं क्योंकि मुझे ना अब्बू और मेरी एक स्टोरी नज़र आती है होते हुए अली और नूर में। और वो भी बाबा की दीवानी, वो तो बस वो बैठो तो बैठो, नूर के बैठो तो बैठो, नूर के एक टांग पे खड़े हो तो बाबा एक टांग पे खड़े होंगे। मतलब इतना सब्र, और खेलते हैं उनके साथ, प्यार करते हैं उसके साथ। वो इतना एक अनइमोशनल शख्स है ना अली, लेकिन वाहिद इंसान जिसकी वजह से उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, वो नूर है।
नादिया, हमने तो देखा भी है, सुना भी है और आप भी जानती होंगी कि parenting में एक चीज़ ये भी होती है कि जब आप बच्चे को बेजा लाडो प्यार देते हैं, बच्चा जो है वो बिगड़ भी जाता है, ठीक है?
हम्म। हम्म हम्म।
और जैसे आपने पहले दो सवाल हो गए, ठीक है?
हम्म।
सो एक बिगड़ जाता है और दूसरा आपने पहले ये भी कहा था कि हर उम्र में आपको अपने बच्चों के ऊपर नज़र रखनी होती है।
हम्म। हम्म।
जब आपने अपने चारों बेटों का ज़िक्र किया तो आपने कहा वो उधर है, ये उधर है, वो उधर है, मतलब तो how do you keep that नज़र on them?
हम्म। Eye on them. To be very honest, मेरे जो फॉस्टर सन्स हैं उन पे मैं उस तरह की नज़र नहीं रख पाई जिस तरह मैंने बाकी तीनों पे रखी, क्योंकि साबिर एसओएस में था, फिर एसओएस के बाद यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में चला गया, आज़ाद चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में था। तो इसीलिए मैं वो हक नहीं जताती जो एक बायोलॉजिकल माँ का हक होता है, क्योंकि जो जो लोग जो अम्मी अख्तरी हैं एसओएस की, उन्होंने साबिर की तरबियत की, और आ, उसके बाद जो वहाँ पे सारा हैं, सारा अहमद हैं, she is the father figure to Azad at the bureau. So I think उन दोनों के साथ तो मैंने सिर्फ एक जिस तरह फॉस्टरिंग होती है कि उनकी तालीम, उनकी तालीम, उनकी सेहत, फिर उनको घर पे वीकेंड से बुला के जो भी मैंने बात करनी हो और या यू नो खेल कूद करना हो, हॉलीडेज़ पे गोइंग टू हॉलीडेज़ टुगेदर।
उनका ख्याल, हाँ।
लेकिन बाकी तीनों पे I was a helicopter mom, helicopter mom.
<laughs>
अब तो मैंने सीखा है थोड़ा सा स्पेस देना, और ये भी मैंने अपने बच्चों से ही सीखा है क्योंकि मेरा बेटा मुझे सिखाता है, give Noor space. I was you know you never taught me languages, आपने मुझे तो लैंग्वेजेस नहीं सिखाए। तीन साल की उम्र तक आप बच्चों को लैंग्वेजेस सिखाना शुरू कर दें, आप प्लीज़ नूर को मैंडरिन सिखाना शुरू कर दें, अरबिक सिखाना शुरू कर दें। या अगेन मेरा बीच वाला मुझे सिखा रहा होता है कि अपनी आवाज़ ऊंची करने से यू डोंट गेट, कुछ हासिल नहीं होएगा, ब्रिंग इट डाउन। क्योंकि मैं हाइपर हो जाती हूँ, मैं बहुत हाइपर इंसान हूँ। तो आम, वो मुझे खींच के लग, यू नो लगाम खींच के देता है मुझे। बड़ा वाला मुझे सिखाता है कि आ, आप ये काम सही नहीं कर रही हैं, आप वो काम सही नहीं कर रही, यूँ करना चाहिए। और मैं हमेशा अपने बच्चों की सुनती हूँ क्योंकि वो जिस नज़र से मुझे देख रहे होते हैं ना, उससे ज़्यादा सच्ची मोहब्बत वाली नज़र है नहीं कोई। तो जब वो मुझे कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म देंगे या मुझे कहेंगे तो मैं सुनती हूँ और सीखती हूँ उनसे। और इन तीनों पे मेरी बहुत ज़्यादा कड़ी नज़र है। अब तो दोनों बड़े वाले जो हैं अपनी इंडिपेंडेंस खुद दे पुट है NadiaJamil के बच्चे हैं, इंडिपेंडेंट तो होंगे, तो दे अपने वो दे वेरी दे वो खुद मांगते हैं अपनी इंडिपेंडेंस और लेते हैं अपनी इंडिपेंडेंस। छोटी भी अपनी इंडिपेंडेंस मांगती है, लेकिन वही बात है, वो एक बैलेंस रखना पड़ता है कि साथ में नज़र भी रखनी है।
तो उसका वो जो लाड और प्यार है वो कैसे आप कंट्रोल करती हैं? मतलब अली कैसे कंट्रोल करते
अली तो नहीं कंट्रोल करते। अली और अली की अम्मी लाडो प्यार, बस वो ऐसे एक, एक प्यार का दरिया और मोहब्बत का दरिया है ना, उसमें आप नूर को बस खुला छोड़ दें, बस वो मज़े कर रही है। वो लड़कों के मामले में मैं बैड, मैं गुड कॉप थी, अली बैड कॉप थे। अली ज़रा सख्त है, मैं बहुत वो जो थी ना, उनको बहुत बिगाड़ा मैंने। नूर के मामले में नूर मुझसे डरती है क्योंकि वो आउट ऑफ कंट्रोल होती वरना तो। तो मैं एक बार और अल्हम्दुलिल्लाह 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 वो इतनी अच्छी बच्ची है, मैं एक बार कहती हूँ ना नूर, तो फ़ौरन you know she understands.
अंडरस्टैंड्स।
मेरे ख्याल में एक चीज़ जो मेरी सास ने मुझे सिखाई वो बहुत अच्छी चीज़ थी कि इसके नूर के, क्योंकि उसने मुझे कहा कि इसको डांटो मत, इसका सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है ना वो टूट जाएगा। और हमारे शुरू में ही जब नूर, अब तो अल्हम्दुलिल्लाह नूर की बिनाई आ गई है, वो देख सकती है, तो उस वक्त जब नूर की बिनाई नहीं थी, जब वो नहीं देख सकती थी, उस वक्त ही अली ने और मैंने फैसला कर लिया था कि ये बहुत सेल्फ कॉन्फिडेंट, खुद मुख्तार ब्लाइंड लड़की बनेगी, शायद पाकिस्तान का पहला ब्लाइंड प्राइम मिनिस्टर बन जाए। वो जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है ना उसकी, जो हमने बचपन में उसकी देखी थी, उसको हमने ख़राब नहीं करना। तो इसलिए एक बैलेंस रखना पड़ता है मेरे ख्याल में। दें लाड, जितना मर्जी प्यार देना है दें, ये I have learn from my mother in law, लेकिन I have learn from my mother as well, साथ में बाउंड्रीज। वो जो बाउंड्रीज हैं, अस्सलाम वालेकुम करना, रुक के चार बार कहो, जब तक वो ना सलाम कहे, कहते रहो बेटी सलाम करो सलाम करो। अभी तक my twenty one year old, my seventeen year old, you know all the boys, all four of them, आप अंदर किसी दुकान के जा रहे हैं, एक गार्ड खड़ा हुआ है, उसको हर कोई नज़रअंदाज करके अंदर जा रहा है, वो आपके लिए आपके लिए दरवाज़ा खोल रहे हैं, स्टॉप से अस्सलाम वालेकुम। एक तो it is common decency, secondly आपको वालेकुम अस्सलाम में एक दुआ मिलती है, सलामती की दुआ मिलती है, जो कि बहुत बड़ी बात होती है। तो ये मैं अपने पांचों बच्चों में ना, चारों बच्चों में I have कूट कूट के yeah, this the and then the second thing I am very strict about is exercise.
Exercise.
क्योंकि मुझ में ये आदत नहीं थी, मैं बहुत ही पोस्ती थी, बहुत पोस्ती, बहुत पोस्ती। और इससे मैंने वेट के साथ भी मैंने बड़ा ग्रैपल किया और फाइट किया। अनहेल्दी वेट गेन मेरा बहुत हुआ। तो बच्चों के साथ मैं बहुत सख्त थी कि जिस तरह दांत साफ करने हैं वैसे आपने एक्सरसाइज करना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह यू नो चारों जो बड़े वाले हैं वो तो एक्सरसाइज फ्रीक्स हैं। छोटी के साथ अब शुरू हो रहे हैं हम, थोड़ा वो थोड़ी सी ज़्यादा बिगड़ी हुई है तो अब शुरू हो रही है वो। उसके आज ही उसका पहला बैले क्लास था, उसकी पहले वो सबसे छोटी अपने बैले क्लास में, तो छोटी सी बैले ड्रेस में, बैले स्लिपर्स में,
वाओ, माशाअल्लाह, I am sure you must have taken हज़ारों तस्वीर।
like यस, हज़ारों तस्वीरें, हज़ारों वीडियोस जो कि सबको भेजी जाएंगी अब। और मुझे अली मना करते हैं, उसके भाई भी बहुत सख्त हैं, उसके भाई भी मुझे मना करते हैं कि ना अपलोड किया करें, ना अपलोड किया करें, लेकिन मुझे बड़ी बुरी आदत है, हर चीज़ अपनी सोशल मीडिया family के साथ मैं शेयर करती हूँ, क्योंकि कैंसर के वक्त ना मेरी सोशल मीडिया family ने मेरी बड़ी parenting की, तो I am very grateful to them. तो दैट इज़ हम्म
अच्छा, मुझे याद आया कि जब आप कैंसर का जिक्र कर रही थी और आपने बताया कि you know your son was with you, और उस वक़्त की जो डिफ़िकल्ट चीज़ें होती हैं, you know from not just मतलब taking care of yourself, parenting also, and then the son taking care of you, थोड़ा सा वो बताते हो?
हम्म कैंसर के दौरान मैंने अपना ख्याल बहुत कम रखा। मेरे ख्याल में मैंने अपने आप को टोटली।
अल्लाह पे छोड़।
फिर एन एच एस जो कि वाकई में एक रियासत मदीना है, जिन्होंने वहाँ की जो एन एच के नर्सेज, डॉक्टर्स, और फिर मेरा वली, मेरा मीर वली। अम्मी आ गई थी मेरे दूसरे कीमो तक, अम्मी आ गई थी, मेरा मेरी सर्जरी हो चुकी हुई थी तब तक, लेकिन मैंने उस वक्त तक जो इम्तिहान अपने बेटे का ले लिया, क्योंकि मेरा तो नर्वस ब्रेकडाउन हो गया था एक पॉइंट पे अम्मी के आने से पहले, कोविड था, और जितनी मैं अब मजबूत हूँ वो शायद मेरा ज़िंदगी का सबसे कमज़ोर वक्त था, क्योंकि बचपन से लेके उस वक्त तक जितने भी हादसे मेरे साथ हुए हैं वो इकट्ठा ही एक ब्लो अप हुआ मेरे नफ्सियात में, मेरे दिमाग में, and I had a total nervous breakdown. और मेरे उस वक्त वो तेरह साल का था, उसने मुझे संभाला। पता है वो जो मुझे मिर्गी, अब तो बिल्कुल नहीं पड़ते, लेकिन उस वक्त मिर्गी के दौरे पड़ते थे, उसको सिखाया गया हुआ था कि ये मेरा प्रेशर पॉइंट है।
वो मेरे मिर्गी के दौरे, प्रेशर पॉइंट, और वो इतना वो मजबूत बच्चा है कि मैं जब होश में आती थी ना तो वो एक हाथ से उसने प्रेशर पॉइंट पकड़ा हुआ है और एक हाथ से दूसरे हाथ से ना वीडियो गेम खेल रहा है फ़ोन पे। ओके ठीक है, ठीक है, उठ जाए, मुझे, मुझे ये, मुझे ये मिल्क शेक बना दें। कोई बेबीइंग नहीं, कोई ज़्यादा मुझे विक्टिम नहीं बनने देना। और मेरे ख्याल में बहुत बार गलत parenting की वजह से, और जब हमने ख़ुद सेल्फ parenting नहीं की हुई होती और हम ख़ुद टूटते हैं, हम अपने बच्चों के अब्यूज़र्स बन जाते हैं। हम अपने बच्चों पे सोचे समझे बगैर और बगैर, बगैर चाहे उन पे तशद्दुद करते हैं और अप-, गुस्सा करके, नाराज़ होकर, या मेरे, मेरे अपने नज़र में मेरा इस, उस तरह टूट जाना मेरे बच्चे पे तशद्दुद था। उस पे जो ट्रॉमा गुजरा अपनी माँ को उस हाल में देख के, चीखते चिंघाड़ते गिरते रोते, उसको संभालना पड़ा। तो आम, काश कि अगर मैंने पहले सेल्फ parenting कर ली होती तो मेरे बच्चे को जो इंसोम्निया हो गया था उसको तो थोड़े थोड़े अरसे के लिए वो सो नहीं पाया था, क्योंकि मैंने उसको इतने मुश, मुश्किल मरहले से मैंने गुजारा। I put him through it. और इसका फिर हल, मुझे बहुत सारे लोग कहते हैं फिर इसका हल क्या होता है जब आप अपने बच्चे, गिल्ट जो होती है ना, गिल्ट एक इंतहाई फजूल और गैर ज़रूरी नॉन प्रोडक्टिव इमोशन है, इससे कुछ हासिल नहीं होता। हासिल होता है ये मैंने गलती की, इस गलती से मैंने क्या सीखा, मैंने ये सीखा कि I take accountability, I take accountability, मेरी वजह से इस बच्चे पे आ, बुरा वक्त गुजरा। अब मैं इसको दिखाऊंगी कि गिरते तो इंसान है, गिर के उठते कैसे हैं। अब मैं इसको दिखाऊंगी कि इंसान, कि इसकी माँ मजबूत कितनी है। अब मैं इसको दिखाऊंगी कि इसकी माँ सेल्फ parenting करके अपने आप को बेहतरीन से बेहतरीन पेरेंट अपने आप के लिए बनाएगी। मेरे लिए बहुत अरसे के लिए जो मेरा छोटा बेटा था, his respect, winning back his respect became my biggest aim, and until it changed to winning my own respect. And that is when I knew I'd won. मैं गेम तब जीत गई जब मैंने अपना एहतराम अपने लिए हासिल किया। तो छोटे पे तो वो बहुत एक तरह से मुश्किल वक्त यूँ गुजरा कि उसको बहुत जल्दी बड़ा होना पड़ा मेरा ख्याल रख के। और तेरह चौदह साल का था, you know, उस पे किसी की नज़र नहीं थी एज सच। अब्बा यहाँ थे, अम्मी की नज़र मेरे पे थी, मैं अस्पताल में थी। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ का एक सिस्टम जो बना होता है ना, वो बहुत अच्छा सिस्टम है कि पू, पूरी सड़क जो थी ना मेरी, वो एक तरह से ख्याल रखती थी। और इसके दोस्त, इसके दोस्तों के माँ बाप, हर कोई, जो वहाँ पे मुस्लिम कम्युनिटी थी, वो पाकिस्तानी कम्युनिटी थी, वो मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ उस लिहाज से। जो मेरा दूसरा बेटा था जो यहाँ था, उस पर एक और क़यामत गुजरी, क्योंकि वो यहाँ पे कोविड में फंस गया, वो वापस मेरे पास आ नहीं सका। दो साल मुझसे वो मिला नहीं। उसका वहाँ पता चलना कि मेरी माँ को कैंसर है, मैं जा नहीं सकता उसके पास, मेरी माँ कोमे में है, वेंटिलेटर पे है, मैं जा नहीं सकता उसके पास। वो मेरी गंजी पहले शक्ल देखना और बाल बालों के बगैर मुझे देखना, वो तमाम सदमे जो उसने यहाँ गुजारे। और जो बड़ा वाला है ना, उसकी ज़्यादा कुर्बत मेरे से है और वो टोटली मम्मीज़ बॉय है, वो मेरा बेबी है। और वहाँ पे उसका और अली का फिर साथ एडजस्ट होना, रहना, क्योंकि अली ज़्यादा इमोशनल नहीं है और राके मेरी तरह बहुत एक जज्बाती इंसान है। मैं अगेन इसलिए कहती हूँ, मेरी सास ने जितना ख्याल रखा उस वक्त, you know, बच्चों का। और ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है कि आपके जो लाइफ पार्टनर हैं वो ऐसे हों कि आपको, चले मेरे लिए वो ज़्यादा वक्त नहीं दे सके, मेरे पास वो सिर्फ डेढ़ दो महीना आ सके क्योंकि उनके अब्बू बीमार थे लाहौर में और मेरा बेटा वहाँ था। He had to make sure, he had to take care of Rake, because राके के वो फाउंडेशन जिस तरह ए लेवल्स होते हैं वो ऑनलाइन होना, यू नो, बिल्कुल सर पे थे। तो वो ज़िम्मेदारियाँ और जो भी है आ, काम की ज़िम्मेदारियाँ, बट ये मेरे पे कभी बोझ नहीं था कि बच्चों की तरबियत के लिए या बच्चों की तालीम के लिए पैसे कहाँ से आएंगे, बच्चों के सर पे छत कहाँ से आएगी। ये अली ने बोझ उठा के रखा थ्रू आउट, यू नो, तो एक सहारा दिया, जो कि मेरे ख्याल में सेल्फ parenting की जब हम बात करते हैं बहुत बहुत ज़रूरी होता है उस वक्त जब अगर आप खुद एक पेरेंट हो कि टू हैव अ पार्टनर जो कि आपके साथ इक्वल आपके बच्चों का की तरबियत का उनकी किसी ना किसी तरह से ना वो रिस्पॉन्सिबिलिटी और ज़िम्मेदारी उठाए। तो that was an interesting interesting phase मेरे ख्याल में।
I think you learned so much and what an experience
You learn so much, and I keep saying this, I learned the most about parenting from my children, from my children at different times.
that time.
During my cancer, yes, I think सबसे ज़्यादा मैंने कैंसर के दौरान सीखा, लेकिन अभी भी मैं सीख रही हूँ नूर से, साबिर आज़ाद से, राके से, उन उन 500 बच्चों से जिनके साथ मैं जाके ब्यूरो में खेलती हूँ, बात करती हूँ, रिजवाना से। बच्चों से आप बहुत कुछ बहुत बहुत कुछ सीखते हैं, लेकिन एक बेहतर माँ बनना या एक बेहतर बाप बनना आप सबसे बेहतर अपनी औलाद से सीखेंगे कि नॉट दिस कि उनको ये उनको जो मर्ज़ी वो चाह रहे हैं दे दो, लेकिन उनकी इस वक्त की ज़रूरत क्या है और क्या मैं उसकी ज़रूरत पूरी कर रही हूँ कि नहीं कर रही।
और किस तरह से।
और वही बात जो हमने शुरू में की थी, एहतराम। मैं अपने बच्चों को कितना एहतराम दे रही हूँ, मैं how much dignity do they have because of me.
तो जो parenting होती है उसके अंदर आपकी एक्सपेक्टेशन बच्चों से ज़्यादा होती है या बच्चों की आपसे ज़्यादा होती है?
मेरे ख्याल में parenting में बच्चों से कोई एक्सपेक्टेशन रखना is ridiculous, it's ridiculous.
But people expect.
They do, and I मैं यही बात कहती हूँ, your job is as a tree to give oxygen, to give oxygen, to give a place for to be a nest, to give the roots, to give water. Your job is to give as a parent. छाँव हो आप, टू गिव तरबियत, टू गिव लर्निंग्स। अब देखें, मुझे कोई भी मेरे अब्बा के बारे में कोई अफसोसनाक कहते, अफसोस करता है ना, मैं कहती हूँ नो नो अफसोस ना करें, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। अल्लाह का करम क्यों है? पचास साल मुझे आप अल्लाह सुबहाना ताला ने अपनी चीज़ दी, ऐसा बाप दिया जो कि उनकी चीज़ थी। फिर जब वापस अपनी चीज़ ली तो पूरी मेरी ज़िंदगी के लिए ऐसी खूबसूरत यादें और ऐसे सबक, एक अच्छा इंसान, एक अच्छा मोमिन बनने की सबक, एक नेक इंसान बनने के सबक पूरी उम्र के लिए। तो मैं चाहती हूँ जब मैं इस, इस दुनिया में नहीं होंगी तो मेरे बच्चों के पास वो सबक हों, वो यादें हों एक ऐसी माँ के जो उनसे बेइंतहा प्यार करती थी। और एक्सपेक्ट मैं सिर्फ अब मैं एज एडल्ट्स, अब after the age of eighteen, अब एज एडल्ट्स मैं एक चीज़ ज़रूर एक्सपेक्ट करती हूँ कि वो मेरे बच्चे नेक इंसान हों और दूसरों का एहतराम करें, अपने आप का एहतराम करें। That's it. बाकी it's up to them, it's their life. उन्होंने बनानी है, बिगाड़नी है, उनकी ज़िंदगी है ना। मैं अपनी ज़िंदगी गुजार रही हूँ। ये भी मैं वालिदैन को कहती हूँ कि अपने बाल ना पुट्टो अगर आपका उन्नीस साल का, बीस साल का, इक्कीस साल का बेटा या बेटी उस तरह की ज़िंदगी नहीं गुजारी जिस तरह की आप चाहते हो। आपका काम है बस नसीहत देना, मशवरा देना और अपनी एक ज़िंदगी गुजारना। जब वो देखेंगे कि आप अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, आप खुद मुख्तार हैं, आप सुबह उठ के काम पे जा रहे हैं, mother and father are both busy in their life, वो खुद वो सही आदतें पकड़ेगा। बस उसको बुरी कंपनी से
बचा के रखें।
That's very important.
So what's your last message जो कि हर प्रोग्राम में I am sure सबको आप देती होंगी, लेकिन इस दफ़ा आपने टोटली डिफरेंट देना है Nadia.
My last message vis-a-vis parenting, totally different. आपके पास बायोलॉजिकल या अडॉप्टेड औलाद हो ना हो, आपके पास एक बहुत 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 कीमती बच्चा है जिसका आपने ख्याल रखना है, जिसका आपने एहतराम करना है। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, जो आपकी सबसे बड़ी नेमत है और वो आप खुद हो। तो मेरी ये दुआ है कि प्लीज़ उस प्यारे से बच्चे का ख्याल करें, उसको पेरेंट करें, उसकी तरबियत करें जो आपके अंदर है, ताकि वो एक दरख्त बन सके मुआशरे के लिए और सबसे पहले आपके लिए।
जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया।
क्या आप जानते हैं कि ये सब कुछ आपके तआवुन से ही मुमकिन हो सका है? अपनी ज़कात और अतियात Depilex स्माइल अगेन फाउंडेशन को दें ताकि ये मुस्कुराहटें यूं ही बिखरती रहें।